Hello friends, welcome back to the channel. दोस्तों हमने ऑलरेडी maths practical शुरू कर चुके हैं आपका, ओके। और इसके अंदर हमने फर्स्ट वीडियो में थोड़ा इंट्रोडक्शन दिए थे और ये होम असाइनमेंट एम वन का आ, ये एक्टिविटी किए थे हमने पेज नंबर सिक्स और पेज नंबर सेवन पे आप देख सकते हैं, ओके। इसका स्क्रीनशॉट लेके आप इसको लिख भी सकते हैं अच्छे से, ओके। आज हम एम टू का लेंगे और एम टू के लिए हम लोग स्टैटिस्टिक्स और पाइथागोरस थ्योरम को आज हम कवर करेंगे क्योंकि ऑलरेडी ये चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं स्कूल में, ऑनलाइन क्लास में, तो इसको हम लोग शुरू करते हैं, ओके। तो फर्स्ट वीडियो अगर आपने नहीं देखे तो मैं ऊपर आई बटन में इसका लिंक भी दे दूंगा, तो फर्स्ट वीडियो भी आप अच्छे से एकदम देख सकते हैं, ओके। चलिए आज हम ये लेते हैं पेज नंबर ट्वेल्व और थर्टीन आज हम कवर करेंगे, ओके। Similarity, तो ये एक्टिविटी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑलरेडी हमने क्वेश्चंस कर चुके हैं इस रिलेटेड के, तो शुरू करते हैं। चलिए आप देख रहे हैं activity number one, in triangle A B C ray B D bisect. अब ये जो बाइसेक्टर है, एंगल बाइसेक्टर ट्रायंगल, यानी कि ये थ्योरम ऑफ एंगल बाइसेक्टर ये रिड्यूस है इस साल के सिलेबस के लिए, तो हम ये एक्टिविटी नहीं करेंगे, ओके। अब हम जाएंगे डायरेक्टली एक्टिविटी नंबर टू के ऊपर, क्योंकि ये एक्टिविटी नंबर टू, थ्री और फोर ये हमको करना है, ये एक्टिविटी रिड्यूस है तो ये हम नहीं करेंगे, ओके। तो चलिए ये एक्टिविटी देखते हैं। अब डेट डालेंगे यहाँ पर, तो फर्स्ट वाले हमने प्रैक्टिकल में फर्स्ट ऑफ जुलाई डाले थे शायद, तो हम यहाँ पर फिफ्थ ऑफ जुलाई डालते हैं, ओके, ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ठीक है। तो चलिए, in the adjoining figure B P is perpendicular to A C, C Q is perpendicular to again A B, then A P C collinear है, यहाँ से ए क्यू भी कोलिनियर है। प्रूव करना है अपने को triangle A P B here and A Q C are similar. Complete the activity by filling the boxes. तो इन ट्रायंगल ए पी बी आप देख रहे हैं, इन ट्रायंगल ए पी बी यहाँ पर है और ए क्यू सी है यहाँ पर, देख रहे हैं नाइन्टी डिग्री की साइन है यहाँ पर, तो angle A P B, angle A P B ninety degree होगा, तो हम यहाँ पर लिखेंगे नाइन्टी और डिग्री ऑलरेडी आपके एक्टिविटी के अंदर बॉक्स के अंदर है बाहर। एंगल ए क्यू सी, तो एंगल ए क्यू सी भी यहाँ पर नाइन्टी डिग्री है, ओके। तो हम यहाँ पर नाइन्टी डिग्री लिखेंगे, राइट एंगल ट्रायंगल है दोनों ही है, तो angle A P B is congruent similar to angle A Q C, okay. Angle P A B, P A B and Q A C, okay. आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर एंगल ए बीच में सेंटर में कॉमन एंगल है ये, ओके। तो यहाँ हम यहाँ पर रीजन में लिखेंगे कॉमन एंगल, इस तरह से हम लिखेंगे यहाँ पर common angle, okay. So triangle A P B is similar to triangle A Q C. अब यहाँ पर टेस्ट ऑफ Similarity बताना है। देखिए यहाँ पर दो एंगल इक्वल है, तो जब भी दो एंगल इक्वल होते हैं तो हम लोग एंगल एंगल यानी कि ए ए टेस्ट लिखते हैं यहाँ पर, तो ये angle angle test of similarity से ये कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, ओके। सिंपल एकदम इजी है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग एक्टिविटी नंबर थ्री के लिए। यहाँ पर सेम हम डेट डालेंगे 5/7/2021, आप भी यही डेट डालिए। Okay, observe the given figure and complete the following activity. चलिए ये भी देख लेते हैं हम लोग, बहुत ईजी दोस्तों, ये भी इस तरह के क्वेश्चन हमने ऑलरेडी कर चुके हैं। A B C 46 degree है और ई डी सी भी 46 डिग्री है, तो एंगल बी और एंगल डी यहाँ पर कॉन्ग्रुएंट है क्योंकि both the angle being 46 degree, तो angle B is congruent to angle D लिखेंगे हम लोग यहाँ पर, तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग angle D. Okay, because each is of measure 46 degree, तो दोनों एंगल की डिग्री 46 है, कॉन्ग्रुएंट है, सिमिलर है, तो हमने लिख दिया यहाँ पर angle D. Now angle C and angle congruent to angle C because A B C and E D C both the angle are congruent, तो हम यहाँ पर लिखेंगे, रीजन में लिखेंगे common angle, angle C angle C same है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे कॉमन एंगल मिला ही है। ओके, तो therefore triangle A B C is congruent to triangle E D C लिखेंगे हम लोग यहाँ पर। ओके, अब यहाँ पर भी देखिए दो एंगल हमें, दो एंगल के पेयर हमें कॉन्ग्रुएंट मिल गए, ओके, सिमिलर मिल गए, तो यहाँ पर लिखेंगे by angle angle test of similarity. Okay, easy एकदम। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ पर भी देख लेते हैं कि किस तरह से हम इसको करेंगे। डेट हम सेम डालेंगे, 5/7/2021 डालेंगे यहाँ पर। ओके, तो चलिए इसको भी देख लेते हैं। In order to prove ratio of areas of two triangle is equal to the ratio of the product of the corresponding bases and corresponding height, यानी कि draw a neat label diagram, यानी कि लेबल फिगर हमें एक बनाना है और उसका गिवन और टू प्रूव में लिखना है। तो चलिए हम लोग गिवन में पहले दो ट्रायंगल ड्रॉ करते हैं। तो इस तरह से आप लोग भी एकदम अच्छे से लेबलिंग करके स्केल से ड्रॉ करना, मैं फ्री हैंड से ड्रॉ कर रहा हूँ दोस्तों। ओके, इस तरह से मैं यहाँ पर आ, ये हाइट ड्रॉ करेंगे यहाँ पर भी, और यहाँ पर भी हम लोग हाइट को ड्रॉ कर लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं फिगर के नाम। सपोज मैं यहाँ पर ए बी सी ट्रायंगल का लिख रहा हूँ, यहाँ पर डी दे देते हैं। इसी तरह से यहाँ पर हम लोग पी क्यू आर और यहाँ पर एस दे देते हैं, तो ये 90 डिग्री है अपना। ओके, तो गिवन में क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिख सकते हैं हम लोग in triangle A B C, triangle A B C में A D is perpendicular to side B C, तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पर A B is A D A, okay, A D here, this is A D is perpendicular to B C. Okay, और ये ट्रायंगल में क्या हो रहा है, triangle P Q R, in triangle P Q R P S, okay, P S is perpendicular to Q R, तो यहाँ पर साइड क्यू आर भी लिख सकते हैं आप या क्यू आर भी लिख सकते हैं। ओके, तो प्रूव क्या करना है अपने को, area of triangle A B C, fraction में ले लेंगे इसको हम लोग, area of triangle A B C upon में area of triangle P Q R, okay, is equal to one upon two into base into height. Okay, तो बेस क्या है यहाँ पर, area of triangle A B C का बेस बी सी है, तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पर B C multiply by what is height here, A D, तो ए डी लिख देंगे। And here in area of triangle P Q R, P Q R का बेस क्या है, क्यू आर, और इसका हाइट क्या है, पी एस। ओके, इस तरह से, तो इस तरह से हम ये क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ओके, फर्स्ट एक्टिविटी रिड्यूस है तो हम यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखेंगे। सेकेंड, थर्ड और फोर्थ एक्टिविटी को हम लोग कंप्लीट करेंगे। ओके, तो दोस्तों अच्छे से समझ लो इसको, स्क्रीनशॉट ले लो और अपने PRACTICAL BOOK में कंप्लीट कर लो। चलिए अब पाइथागोरस थ्योरम की एक्टिविटी लेते हैं। एक्टिविटी नंबर फाइव लेते हैं ये। ओके, तो बहुत सिंपल है ये भी। हम लोग यहाँ पर डेट डालेंगे फाइव है, तो यहाँ पर हम लोग फिफ्टीन सेवन डालते हैं, fifteen seven twenty twenty one. Okay, तो जुलाई में हमारे ये दोनों चैप्टर्स ख़त्म हो गए थे। तो in the figure A C is eight, angle A B C is ninety degree, B A C sixty degree यहाँ पर। Okay, A C B is thirty degree. Complete the following activity to find A B and B C. तो चलिए in triangle A B C by thirty sixty ninety degree triangle theorem, A B is one upon two into hypotenuse, because यहाँ पर side opposite to thirty degree is A B is half of hypotenuse, and B C, तो बी सी यहाँ पर है तो side opposite to B C is sixty degree, तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पर root three by two into hypotenuse, hypotenuse A C. So A B is equal to one upon two into eight हो गया ये। B C is equal to यहाँ पर लिखेंगे हम लोग root three by two into again hypotenuse, तो यहाँ लिखेंगे हम लोग root three by two into hypotenuse की वैल्यू यहाँ पर एट लिख दी है यहाँ पर। चलिए इसको कट करेंगे, सो ए बी की वैल्यू क्या रहेगी, टू फोर ज़ा एट, तो यहाँ पर फोर सेंटीमीटर आंसर आ गया। और बी सी की वैल्यू यहाँ पर रहेंगी टू फोर ज़ा एट, चलो मैं कट कर लेता हूँ यहाँ पर, टू फोर ज़ा एट, तो फोर अंडर रूट थ्री ये आंसर रहेगा। ओके, यहाँ पर भी ये टू फोर ज़ा एट हमने कट कर लिए तो आंसर फोर हो गया, और यहाँ पर टू फोर ज़ा एट तो वैल्यू को पहले लिखेंगे, रूट थ्री को हम आगे कर देंगे। तो इस तरह से ये एक्टिविटी नंबर फाइव भी अपनी कंप्लीट हो जाएंगे। ओके, आप दोस्तों ये सिक्स एक्टिविटी अपोलोनियस थ्योरम के ऊपर है, तो as per the reduce syllabus Pythagoras theorem के टू पॉइंट टू प्रैक्टिस सेट पूरा रिड्यूस है, तो हम वो नहीं करेंगे, उसके अंदर अपोलोनियस थ्योरम भी था। ओके, तो इसका भी मैंने एक वीडियो बनाया है रिड्यूस सिलेबस का, तो दोस्तों वो भी जाके आप देख सकते हैं अपने चैनल के ऊपर, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे। ओके, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग एक्टिविटी नंबर सेवन लेते हैं, इसको भी हम सेम डेट डालेंगे फिफ्टीन सेवन 2021. With the help of the information given in the figure, complete the following activity to find AB and BC. दोस्तों ये हमने ऑलरेडी एक्टिविटी कर चुके हैं 2.1 प्रैक्टिस सेट में। Okay, AB is equal to BC given में ये angle BAC BCA यहाँ पर हम लिखेंगे दोनों दो साइड जब इक्वल है तो ये दोनों एंगल क्या हो जाएंगे आपके 45 डिग्री 45 डिग्री के हो जाएंगे सेम। ओके, तो यहाँ पर लिखेंगे आप 45 डिग्री। ओके, तो अब साइड अपोजिट टू 45 डिग्री यहाँ पर क्या आएगा 1 upon root two into hypotenuse. Okay, यहाँ पर भी लिखेंगे आप 1 upon root two into hypotenuse, यहाँ पर अंडर रूट एट आ गया। ओके, फिर से यहाँ पर 1 अपॉन रूट टू इंटू एट को स्प्लिट करें दोस्तों, यहाँ पर आ, कैसे स्प्लिट हुआ ये फोर टू ज़ा में स्प्लिट हुआ तो फोर का स्क्वायर रूट टू है तो टू बाहर आ गया, अंडर रूट में ये टू चले गया और ये root two root two cut हो गया तो वन इंटू टू ये आंसर यहाँ पर टू हो गया। ओके, तो ये भी अपना आंसर कंप्लीट हो गया। ओके, ये भी एक्टिविटी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग एक्टिविटी नंबर एट के लिए। 15/7/2021, a ladder rest on a pole such that the base of the ladder is 27 okay centimeter है यहाँ पर ये। Away from the base of the pole, the top of the ladder touches the top of the pole at a height of 120 okay dm यहाँ पर दिया हुआ है। Complete the following activity to find the length. Okay, diameter है यहाँ पर ये। So in angle ABC, triangle ABC, angle ABC is 90 degree. So by Pythagoras theorem AC का स्क्वायर, तो हम यहाँ पर हाइपोटेनस पहले लिखेंगे AC square is equal to AB plus BC, तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग BC का स्क्वायर। ओके, सो AC का स्क्वायर यहाँ पर 120 का स्क्वायर, 12 का स्क्वायर इज 144 और 0 का स्क्वायर यहाँ पर 20 ले लेंगे हम लोग। ओके, प्लस 729, तो ऐड करेंगे तो 1529। अब 1529 का यहाँ पर देखो स्क्वायर रूट दिया हुआ है तो हम यहाँ पर लिख लेंगे 15129 बाय डिवीजन मेथड से हम इसका स्क्वायर रूट निकालेंगे तो ये 123 आंसर आता है। तो इस तरह से ये अपना आंसर कंप्लीट हो गया। ओके, सिंपल एकदम इजी है। तो इस तरह से हम ये 6 वाली एक्टिविटी रिड्यूस करेंगे। ये रिड्यूस सिलेबस में तो हम ये नहीं करेंगे, फिफ्थ, सेवन और ये 8। तो ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों मुझे कमेंट करके बताना और वीडियो को लाइक भी करना। पहली बार इस चैनल पर आए तो सब्सक्राइब भी कर लेना। Okay, so thank you very much, thanks for watching Zoya Maths Academy.